रिपोर्ट लिखने के बदले पुलिस वालों ने मागे 10,000 रुपए ना देने पर की मार पी दर्श करवाने की सरकार ने शूब दे रखी है। जहां से पुलिस द्वारा सताये गए पीडित पुलिस धीक्षक कारेले पहुचे। पीडित अच्छलाल साकेत निवासी बहुरी बान ने बताया कि वो 10 अक्टूबर को शिकायत करने चुरहटा थाना गया था। जिसके साथ आरोपी, गोधन प्रजापती, मुल्लो प्रजापती, कामता प्रजापती, पुषकेंडर पांडे, सही तीन अन्य लोगों ने घर में घुषकर मार पीड की थी। पीडित अपनी बहु के साथ ठाना पहुचकर शिकायत दर्ज कराने पहुचा लेकिन पुलिस करवियों ने शिकायत दर्ज करने के बदले 10,000 रुपए की मांगी। फीडित ने जब रुपए देने से इंकार कर दिया तो उससे गाली गलाउच करने लगे और विरोध करने पर जम कर मार की। फीडित ने बताया कि उसके घर में घुषकर मार पीड करने वालों के दो पहिया वाहन और चपले भी छूटी हुई। इसके बाब जूद पुलिस आरोपियों के खिलाब कारवाही नहीं कर रही। फीडित ने पुलिस दिख्षक कारले पहुचकर बयान देकर वस्तुस्तित की जानकारी लेते हुए अपराधियों के विरुद्ध मामला दर्श कर कारवाही करने की म भाग देहें। भाई के अलावा हुई के साहब जीरे पड़े तो उनके चोड़तों लगिन गए। यह वत्तुसत है। जिन के जो आपको मारे इंचित्रा पहली जुआद अधिक जिवाद हम जाने के नहीं कि दारु पीन ख़त मुखबाद था रहा हमां भावा मां दारु के वाए हमरे नातिव से जिक्षा अभाद बना रहते हैं तो मोड में रहते हैं कोहां रहे हैं परजापति कायद आपने इन्ठे है ये ने कि इन लेह ना गाँ जनते नहीं हैं कब हुआ है इस पी आपिस में है हमारा चलाल साथे बहुरी बाद जिलारी वा मतपरदेश पोस्ट आप इस बहुरी बाद